Hello everyone, welcome to our channel PANACEA FOR COMPETITIVE EXAMINATIONS. I am Shweta. So अभी जो है हमारा CHSL examinations जो है हमारा जो है 14 अक्टूबर की जो है Shift 2 एग्जामिनेशन जो है अभी कंडक्ट हुआ था। सो, उसमें जो है कौन से क्वेश्चंस आए हैं वो फटाफट देख लेते हैं। एंड अगर आपने इससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए एंड उसके साइड में जो बेल आइकन है उसको भी क्लिक कर दीजिए। तो फटाफट देख लेते हैं कि कौन से टाइप के क्वेश्चंस जो है पूछे गए थे। ओके, सो पहला क्वेश्चन यहाँ पे सिटीजन अमेंडमेंट अमेंडमेंट एक्ट जो है हमारा 11 दिसंबर 2019 को जो है कौन सा 11 दिसंबर 2019 को जो है पार्लियामेंट के द्वारा जो है ये सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट जो है पास किया था, हाँ कि नहीं? सो, इसके बारे में एक क्वेश्चन था, ठीक है ना। सो अमेंडमेंट्स जो है सारे के सारे इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। अमेंडमेंट्स पढ़ के जाइए। ओके, सो यहाँ पे अगला क्वेश्चन आ गया था सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट में जो है क्या वर्ड्स जो है इंक्लूड किए गए थे, वो जो है क्वेश्चन आ गया था। मैं कह रही हूँ अमेंडमेंट्स ओके काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं जब आपको मॉक टेस्ट में भी पढ़ा रही थी मैंने आपको काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस करके बताया था कि अमेंडमेंट्स पढ़ना कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये इंपॉर्टेंट है आपके आने वाले एग्जामिनेशन में भी इस तरह क्वेश्चंस आप देख सकते हो, ठीक है ना। सो यहाँ पे सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट के बारे में क्वेश्चन आ गया था। और नेक्स्ट आ गया था कि लॉन टेनिस में जो है कौन सा प्लेयर जो है फर्स्ट नंबर पे है, ठीक है ना। स्पोर्ट्स से रिलेटेड कंपलसरी क्वेश्चन आते हैं, एक तो स्पोर्ट्स रिलेटेड आते हैं, अवार्ड्स आते हैं, ठीक है ना। और आपका जो करंट अफेयर है ना वो मार्च तक ही जो है पूछे गई थी इस वाले शिफ्ट में ही, ठीक है ना। सारे के सारे शिफ्ट में जो है मार्च तक ही पूछे गया था। ओके, सो यहाँ पे क्वेश्चन क्या था, लॉन टेनिस में जो है सबसे फर्स्ट प्लेयर वर्ल्ड में कौन है, ठीक है ना, रैंक में। ओके, सो यहाँ पे आईसीसी से भी रिलेटेड क्वेश्चन आया था कि ओके, सो यहाँ पे sports related and awards related सब कुछ हमको पता होनी चाहिए ताकि हम सारे के सारे क्वेश्चंस जो है अच्छे से कर पाए। ओके, नेक्स्ट आ गया है यूनेस्को। मैं इतने बार जो है आपको स्ट्रेस करके बताया था कि यूनेस्को जो है एसएससी का सबसे फेवरेट टॉपिक है। अभी आपने देखा है ना सारे के सारे शिफ्ट में जो है यूनेस्को से रिलेटेड क्वेश्चन तो आ ही रही है, ठीक है ना। सो यहाँ पे क्वेश्चन क्या आया था कि यूनेस्को इंडिया में जो है कितने साइज जो है यूनेस्को के ऐड किए गए थे, वो है नंबर मैं आपके पढ़ा चुकी हूँ काफ़ी बार। 38 साइज जो है हमारे कंट्री में है यूनेस्को के, और 2018 में जो है एक साइज जो है लास्ट साइज है वो साइट जो है इंक्लूड किया गया था, वो है कौन सा, जयपुर सिटी, हाँ कि नहीं। जयपुर सिटी को जो है पिंक सिटी जो है यूनेस्को ने जो है इसको रिकॉग्नाइज जो है किया गया था, ठीक है ना। और कितने साइज है, 38 है। ओके, और यूनेस्को की फॉर्मेशन डेट क्या है? 16 नवंबर 1945। याद रख लेना, ये भी पूछा जा सकता है। यूनेस्को जो है एसएससी का काफ़ी फेवरेट टॉपिक है, आप यूनेस्को का हर एक चीज़ पढ़ के जाइए, ठीक है ना। सो ये है इतने टॉपिक्स जो है मुझे पता चले, ओके, बच्चों ने मुझे बताया है, ओके। अगर इससे ज़्यादा क्वेश्चंस आपको पता है, आपका एग्जामिनेशन इस शिफ्ट में हुआ तो मुझे कमेंट करके बता देना, ओके, और सारे बाकी बच्चों को भी पता चलता है, ओके। सो इतना ही रखते हैं, thank you. With this I wrap up. So आप, अगर आपको मेरी ये सेशन पसंद आती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much for watching, bye bye.